जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का studywithaimspp channel पर। दोस्तों ये जो सीरीज़ है, ये वाली जो मैंने एक नई सीरीज़ अभी प्रारंभ की है आज से ही, आज ये इसका पहला वीडियो है, ठीक है। ये पहला पार्ट है इसका। ये ऐसा सीरीज़ है, ऐसी वीडियो सीरीज़ है ये जिसमें कि आपको जैसे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और उसमें जो अगर कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं तो वो, ठीक है। और ये किसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का मतलब ये हुआ कि जो आयोग द्वारा, यूपीपीएससी आयोग द्वारा पिछले मतलब एक साल के अंदर में या छः महीने के अंदर में एग्ज़ाम करवाता है। जैसे वो अभी चौदह मई को आपका यूपीपीएससी का ये प्री एग्ज़ाम है, ठीक है, तो चौदह मई को है, उससे पहले जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं, जैसे जितने भी एग्ज़ाम का मतलब साल छः महीने के अंदर में, यानी कि अगर मान के चलिए कि अगर आप जैसे उधर नवंबर दिसंबर से ले लीजिए, नवंबर दिसंबर दो हज़ार बाईस तेईस से लेकर के और अप्रैल के लास्ट तक, मतलब अप्रैल में अगर कोई एग्ज़ाम होता है तो उसका जो पेपर आता है, ठीक है, उसके जो प्रश्न आते हैं जीएस वाले स्पेशली, किसी भी उसका हो एग्ज़ाम, इंजीनियरिंग का हो या फिर आयुर्वेदाचार का, जैसे ये हुआ था, अभी इसमें मैं आयुर्वेदाचार वाले जो जीएस वाले प्रश्न हैं उनको डिस्कस करूंगा और बहुत महत्वपूर्ण है। यकीन मानिए अगर आपने, आप अगर आप फॉलो करते हैं इस चीज़ को तो आपको पता होगा कि जो साल छः महीने के अंदर में जितने भी एग्ज़ाम आयोग करवाता है, सीधे सीधे तीन चार प्रश्न वहीं से दे देता है, ठीक है। अभी जैसे आयुर्वेदाचार का हुआ है, पीसीएस जे का हुआ है, ठीक है, पीसीएस जे का हुआ है, तो इसमें जो जीएस वाले प्रश्न हैं, ठीक है, जीएस की बात कर रहा हूँ मैं, सबकी पूरे पूरे पेपर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, सिर्फ जीएस की बात कर रहा हूँ। अगर आप उनको हल कर लेते हो तो निश्चित तौर पे आपको तीन से चार प्रश्न सीधे सीधे वहीं से मिल जाएंगे, देखिएगा आप। और मैं ये आज पहला जो इसका पार्ट है लेकर आया हूँ, तो इसमें आपको आयुर्वेदाचार वाला जो पेपर हुआ था, ये ये शायद जनवरी में या दिसंबर में हुआ था, एग्जैक्ट डेट मुझे नहीं याद है, लेकिन यह है कि आपको जितने भी उसके तीस प्रश्न लगभग थे जीएस के, तो जो मतलब बहुत ही ईजी थे उनको तो छोड़ दिया है, लेकिन जो थोड़ा अच्छे प्रश्न थे जिनकी आने की संभावना बहुत अधिक है उनको मैं इसमें करवा रहा हूँ। और ये सभी के लिए ज़रूरी है, चाहे वो प्री यूपीपीसीएस का प्री हो या फिर आपका RO_ARO का पेपर हो, तो सभी के लिए है महत्वपूर्ण। इसको लास्ट तक जरूर देखिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए मैंने इसमें इसीलिए इसमें मैंने ये लिखा हुआ है, ठीक है, कि रिसेंट पेपर्स, जो रिसेंट में एग्ज़ाम हुआ है, रिसेंट का मतलब हुआ कि ये मान के चलिए कि एक, एक साल के अंदर में जो एग्ज़ाम यूपीपीसीएस आयोग वाला करवाता है उनके प्रश्नों को हम डिस्कस करेंगे। और ये चूँकि पूरा पीडीएफ वैसे मुझे मिल नहीं पाया तो वन लाइनर के रूप में मैं आपको बताता चलूँगा, ठीक है। तो देखिए जैसे प्रथम पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजना के बारे में मैंने पूरा बता रखा है, योजना के ऊपर पूरा एक वीडियो है, उसको मैं दे दूंगा, वो देख लीजिएगा। यकीन मानिए उससे कोई भी प्रश्न आएगा तो गलत नहीं होगा। तो इसमें पूछा है कि यूपी से यूपी की वृद्धि दर नेशनल, आप चूँकि देखिए इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, तो नेशनल आप याद रखिएगा यूपी की तो दो परसेंट थी पहले जो प्रथम पंचवर्षीय योजना थी, लेकिन नेशनल वाली क्या थी वो भी याद रखिएगा, मैंने उसमें पूरा दिया हुआ है, पीडीएफ सहित दिया हुआ है, वो भी याद रखिएगा, ठीक है। तो इसमें प्रश्न पूछा था कि प्रथम पंचवर्षीय योजना में यूपी की वार्षिक वृद्धि दर क्या थी, तो दो परसेंट थी, ये ध्यान रखिएगा।
फिर पूछा था कि अनुसूचित जातियों के प्रशासन हेतु छठवीं अनुसूची के प्रावधान, तो दो तीन चीज़ याद रखिएगा। जैसे एक तो ये हो, हो गया कि अनुसूचित जातियों के प्रशासन के लिए कौन सी अनुसूची है, तो ये छठवीं। और एक और ये जो इसमें राज्य कौन कौन से आते हैं, मतलब इसमें कहाँ कहाँ पे लागू होता है, जैसे ये तो ए एम टी एम, ये याद रखिएगा, ए एम टी एम क्या है ये, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ये चार राज्य हैं, ठीक है। ए एम टी एम करके इनका नाम याद रखिएगा, ये छठवीं अनुसूची में आते हैं। इसके अलावा अगर कोई और ऑप्शन में रहेगा तो वो नहीं आएगा, यानी कि आप अगर देखिए तो नागालैंड इसमें ऑप्शन में था तो वहाँ पे वो लागू नहीं होती है, ठीक है। बाकी जो अनुसूचित जातियों से जो प्रशासनिक और वहाँ पे व्यवस्थाएं देखने के लिए वो अनुसूची पाँच भी है, ठीक है, तो वो भी याद रखिएगा, अनुसूची पाँच और अनुसूची छः, ये दोनों अनुसूचियों को याद रखिएगा, ठीक, ठीक है। सामूहिक उत्तरदायित्व का प्रावधान, देखिए सामूहिक उत्तरदायित्व का प्रावधान आपको ऐसे डायरेक्ट कहीं नहीं दिखता है, लेकिन अगर आप अनुच्छेद पचहत्तर का तीन देखेंगे, ठीक है, उसमें आपको ये प्रावधान मिलेगा। उसमें भी अगर आप देखेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको रहेगा, बताया रहेगा उसमें। देखिए आप, इसीलिए जब भी बोला जाता है कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास जो है, जो इसका संविधान वाला है ना, संविधान का पूरा आपके पास सॉफ्ट कॉपी में सारा पूरा डिटेल्स होना चाहिए, अनुच्छेद में कौन से अनुच्छेद में कहाँ क्या कहा गया है। उससे क्या होता है, उससे बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। मतलब आप देखिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उठा कर देख लीजिए, आर्टिकल से इतने भर भर के प्रश्न बने हुए हैं कि आप अगर आर्टिकल ही तैयार कर लीजिए तो आठ से दस प्रश्न आपके आर्टिकल से ही सही हो जाएंगे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, सामूहिक उत्तरदायित्व का जो प्रावधान है वो पचहत्तर तीन, अनुच्छेद पचहत्तर के तीन में दिया हुआ है। तो ये क्या होता है, ये प्रावधान का मतलब ये हुआ कि जो आपकी जो कार्यकारिणी होती है, जो एग्जीक्यूटिव होती है, ठीक है, वो किसके प्रति जिम्मेदार होती है, तो वो आपकी लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होती है, ठीक है। यानी कि लोकसभा ही है जहाँ पे बहुमत होता है तभी वो सरकार बनी रहती है, ठीक। तो ये सामूहिक उत्तरदायित्व हो गया, याद रखिएगा। और जैसे इसमें क्या होता है, जैसे मंत्रिपरिषद होती है तो मंत्रिपरिषद क्या है कि प्रधानमंत्री हेड होता है उसका। अगर प्रधानमंत्री हेड है और वो इस्तीफ़ा दे देता है तो अपने आप वो मंत्रिपरिषद जो है वो ख़त्म हो जाती है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, मंत्रिपरिषद अगर डिसॉल्व मतलब ख़त्म होनी है जैसे, तो प्रधानमंत्री अगर चेंज हुआ या बदला या उसने इस्तीफ़ा दे दिया या कुछ एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी हो गया उसका, तो वो फिर विघटित हो जाती है और नए तरीके से, नए रूप से फिर नेता चुना जाता है और उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, ठीक। तो या, याद रखिएगा, इसमें यह भी पूछा गया है शायद आगे देखिएगा, राष्ट्रीय पंचांग कब स्वीकार किया गया था, तो ये डेट याद रखिएगा, महत्वपूर्ण डेट है, इसकी डेट याद रखिएगा, बहुत पूछता है ये, बाईस मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को, सत्तावन को, ठीक है, राष्ट्रीय पंचांग। आप कमेंट करके बताइए कि कौन सा पंचांग किया गया था एक्सेप्ट, ठीक है, उसका नाम बताइएगा आप, ठीक है, कौन सा था, शक संवत था, गुप्त संवत था या कौन सा संवत, <laughs> ठीक है, आप बताइएगा। ये रिसर्पिन दवा के बारे में पूछा है तो किससे ये निकाली जाती है, तो ये सर्पगंधा से, याद रखिएगा, ठीक है। नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य ये देखिए गुजरात में है। मैंने ये पूरा सब ताबड़तोड़ सीरीज वाली में सारा करा रखा है, जितने भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं, आपके नेशनल पार्क हैं, ठीक है, रामसर साइट्स हैं, ये सारा कवर करा रखा है। और इनसे एक एक दो दो प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। यूपीपीसीएस का ये पेट मतलब पैटर्न है कि इनसे एक दो प्रश्न हमेशा लिस्टिंग में आपसे पूछता है कि कौन सा नेशनल पार्क या कौन सा आपका रामसर साइट्स कब है, कहाँ है, किस स्थिति में, मतलब अवस्थिति क्या है, लिस्टिंग में ज़रूर पूछता है। तो उसको अगर पढ़ लेंगे तो आपका फ़ायदा होगा। मौर्य काल में सदैव राजा के पास विष परीक्षक वैद्य, उसको क्या कहते थे, तो ये नाम याद रखिएगा, ये जांगलविद है, ठीक है, जांगलविद है ना, ठीक, ये नाम याद रखिएगा इसको। सितंबर 2022 में हॉकी फेडरेशन का निर्विरोध अध्यक्ष कौन चुना गया था, तो ये दिलीप तिर्के हैं, इनका नाम याद रखिएगा, दिलीप तिर्के। तो फेडरेशन जो एफआईएच है उसके जो अध्यक्ष कौन है अभी, दिलीप तिर्के। और कब चुने गए थे, दिसंबर दो हज़ार सितंबर 2022 में। किस राज्य में आय अधिक मानव विकास कम, यानी कि वहाँ पे पैसा तो अच्छा खासा है लेकिन मानव विकास कम है, तो उसमें ऑप्शन के हिसाब से हरियाणा, ठीक। सोलहवां जो महान्यायवादी हैं उनका नाम देखिए, इस तरीके से बड़ा कन्फ्यूज़न वाला इसमें जो ऑप्शन दिया था, बहुत लोग इसमें कंफ्यूज होंगे। जैसे आर वेंकटरमणी उनका पूरा नाम है, ठीक है, ये अनुच्छेद याद रखिएगा, इसी के तहत इनकी नियुक्ति की जाती है, संवैधानिक पद है ये, तो ये नाम भी याद रखिएगा। देखिए महान्यायवादी क्या होता है, महान्यायवादी, हाँ मैं बता रहा था, महान्यायवादी ये जो आपके आर वेंकटरमणी है उसमें ऑप्शन दिया है जो, उसमें सी वेंकटरमणी <laughs> भी दिया हुआ है, तो थोड़ा नाम याद रखिएगा क्योंकि दो वेंकटरमणी हो गए तो आपको कंफ्यूज हो जाएंगे। बहुत सारे बच्चे सी पे लगा दिए होंगे लेकिन उनका नाम है आर वेंकटरमणी, ठीक, याद रखिएगा। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है अनुच्छेद छिहत्तर के तहत, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, मानव विकास के चार स्तंभ उनमें से एक कौन सा नहीं है, तो उसमें ये परिवार का प्रकार है जो कि नहीं है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। भारत में प्रथम इस्लामिक साम्राज्य स्थापित करने का श्रेय किसको जाता है, तो देखिए जो मोहम्मद गौरी है वही आता है और उसने ही सबसे पहले जो है यहाँ पे इस्लामिक राज्य स्थापित किया था, तो उसका नाम याद रखिएगा, ठीक है। तराइन के जो द्वितीय युद्ध हुआ था जिसमें कि महाराणा प्रताप, पृथ्वीराज चौहान, माफ़ कीजिएगा, उनकी हार होती है, तो ये ध्यान रखिएगा, वहीं से फिर शुरुआत हो जाती है, ठीक है, ठीक है। पहला जो तराइन का युद्ध हुआ था वो ग्यारह सौ इक्यानवे में और दूसरा जो हुआ था बानवे में हुआ था, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। इसको आप अच्छे तरीके से डेट्स भी याद रखिएगा, क्रोनोलॉजी लगाने के लिए बहुत पूछता है, ठीक है। पर्यावरण अखंडता एवं सामुदायिक स्वास्थ्य प्रारूप का प्रस्ताव किसने दिया था, तो ये रेडमैन ने दिया था, पर्यावरण अखंडता एवं सामुदायिक स्वास्थ्य का प्रारूप, तो इनका नाम याद रखिएगा रेडमैन।
भारत के प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति क्या करता है? नियुक्त करता है, ठीक है। कहने का मतलब ये हुआ कि वो चुना नहीं जाता है, वो नियुक्त होता है। चुना तो जैसे क्या होता है कि जो बहुमत दल का नेता चुना जाता है, लेकिन उसकी नियुक्ति करते हैं ये। कौन करता है? राष्ट्रपति महोदय करते हैं। देखिए अनुच्छेद जो 74 है, ठीक है, अनुच्छेद 74 में आपका मंत्रिपरिषद के बारे में लिखा हुआ है और मंत्रिपरिषद का जो हेड होगा वो आपका कौन होगा? ये प्रधानमंत्री। और प्रधानमंत्री जो है वो हेड करेगा कैब ये आपके मंत्रिपरिषद को, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ये कहाँ पे दिया हुआ है? 74 के 1 में। तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि नियुक्ति नियुक्ति करेगा, नियुक्त करेगा ये, ठीक है, राष्ट्रपति, ध्यान रखिएगा, ठीक। ये मंत्रिपरिषद जो है राष्ट्रपति को सलाह दे, देती है किसी भी काम के लिए, ठीक। और ये जो सलाह देगा उसकी किसी भी मतलब कोर्ट में या कहीं भी मतलब ये नहीं कह सकते कि आप उसको कौन सी सलाह दी है या क्या दिए। और ये राष्ट्रपति को भी मतलब उस पर जिम्मेदार कहीं कोर्ट में नहीं ठहरा जा सकता कि कि आप मतलब किस तरीके से काम किए या क्या नहीं। तो जो भी होता है मंत्रिपरिषद सलाह देती है और उसी के अनुरूप जो है वो राष्ट्रपति महोदय कार्य करते हैं, ठीक। चलिए अभी आप दूसरा प्रश्न पूछता हूँ, कमेंट करके बताइएगा कि जो अभी जो वर्तमान में राष्ट्रपति हैं वो किस जनजाति से बिलोंग करती हैं, वो जनजाति का नाम कमेंट में कीजिएगा, ठीक। सिप्री ईयर बुक, ये सिप्री है, सिप्री जो है ये एक ऐसी संस्था है जो कि हथियारों के ऊपर मतलब वैश्विक रूप से हथियारों के ऊपर एक रिपोर्ट निकालती है, ठीक। हर बार ये हर साल निकालती है और ये बहुत महत्वपूर्ण रिपोर्ट है, इससे एक आध प्रश्न बन जाता है परीक्षा में, तो इसको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो इसमें पूछा था कि किस देश के पास सबसे अधिक हथियार हैं, तो रूस के पास है, उसके बाद अमेरिका और चीन, फिर ऐसे ऐसे करते हुए, ठीक, तो याद रखिएगा। फिर आधात्विक खनिज इसमें पूछा था तो ऑप्शन के हिसाब से इसमें क्रोमाइट, ठीक है। चिकित्सा में 2022 का नोबेल पुरस्कार किसको मिला था? देखिए नाम तो पूछा ही पूछा था, पूछा जाता है, उसको पूछा था कौन किस देश के हैं, तो ये नोबेल पुरस्कार मिला किसको था? स्वांते पाबो को मिला था, और ये कहाँ के हैं? ये स्वीडन के, इनका नाम याद रखिएगा। लखनऊ उत्सव, जिसे अब लखनऊ महोत्सव के नाम से जाना जाता है, इसका प्रारंभ कब हुआ था? तो ये उन्नीस सौ पचहत्तर छिहत्तर में ये प्रारंभ हुआ था, लखनऊ महोत्सव मनाया जाता है ना, ठीक, तो ये चीज़ याद रखिएगा। सर्वप्रथम इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम एजी टांसले ने किया था, इनका नाम याद रखिएगा, एजी टांसले, ठीक है। भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किसे कहा जाता है? ये स्ट्रोम्बोली है। स्ट्रोम्बोली क्या है? ये आपका ज्वालामुखी पर्वत है। ये क्या है? ये ज्वालामुखी पर्वत। तो स्ट्रोम्बोली इसको क्या बोलते हैं? भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ, ये याद रखिएगा, बहुत बार पूछा भी गया है पहले भी, और ये देखिए आपके सामने ही ये भी आयुर्वेदाचार वाले में ये पूछा भी गया है। फल जिसमें सर्वाधिक लौह तत्व पाया जाता है तो करौंदा होता है। करौंदा आप लोग, बहुत सारे लोग हो सकता है कि जानते भी ना हो, छोटा-छोटा ऐसे जैसे छोटी बेर होती है वैसे ही होता है वो, और बहुत ही खट्टा होता है, ठीक है। उसको देखिए आप, उसको जैसे खाएंगे तो मतलब हल्का वाइट और मतलब रेडिश कलर का होता है, बड़ा अच्छा लगता है देखने में। अगर वो लगा हुआ है तो उसको देख देखिए, बड़ा मतलब बहुत अच्छा सुंदर दिखता है वो, ठीक है। तो देखिएगा आप गूगल में सर्च करके। आयुर्वेद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ पे हुआ है? जो आयुर्वेद शब्द है उसका सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ कहाँ पे हुआ है? तो अष्टाध्यायी में, नाम याद रखिएगा आप। अष्टाध्यायी किसके द्वारा लिखी गई है? तो पाणिनि के द्वारा, ठीक है। पतंजलि ने इसी अष्टाध्यायी पे जो लिखा है टीका, उसका क्या नाम है कमेंट करके बताइए आप, ठीक है। मैंने नाम <laughs> बता दिया है, मतलब महा उनका टीका बता दिया है, टीके का नाम बताइए, टीका जो किया है तो पतंजलि महोदय ने किया है, लेकिन उनका नाम वो बताइए क्या नाम से है। उत्तर प्रदेश में अवस्थित पूरा स्थल, देखिए उत्तर प्रदेश में जो स्थल हैं, जो जो भी पूरा स्थल हैं उनके नाम याद याद रखिएगा। जैसे ये हो गया हुलास हो गया, ठीक है, सराय नाहर राय हो गया, दायमाबाद हो गया, चौपानी मांडो हो गया, ये सब बहुत सारे हैं। तो उनके नाम एक लिस्ट बना के रखिए आप लोग, उनको बार बार देख लिया करिए, बहुत पूछता है ये, ठीक। तो ये याद रखिएगा, इसमें जो ऑप्शन दिया था ये हुलास, ठीक है। आ, ये क्या है दूसरा, ये भोजन को संग्रहित करने के डिब्बे में जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोफिटिंग होती है वो किस धातु की होती है? तो उसका स्ट्रॉन्शियम जो एसएन है उसका प्रयोग किया जाता है। जो देखा होगा आपने ना, डिब्बा बंद भोजन आता है उसमें इलेक्ट्रोफिटिंग के द्वारा इलेक्ट्रोप्लेटिंग करते हैं उसमें, ठीक है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। तो वो कौन सी धातु होती है? स्ट्रॉन्शियम। सुगम्य भारत अभियान, देखिए बहुत पुरानी ये जो योजना है सुगम्य भारत अभियान, ये 2015 में दिव्यांगों के लिए प्रारंभ की गई थी और इससे प्रश्न कई बार पूछता है। देखिए इसमें अभी आप देखिए कि 2014 से लेकर के जब से मतलब मोदी जी आए हैं, मोदी <laughs> गवर्नमेंट जब से बनी है तब से उन्होंने बहुत सारी योजनाएं चलाई हैं, ठीक है। कुछ योजनाओं के नाम परिवर्तित किए हैं, कुछ योजनाएं नई चलाई हैं, तो उनका उनकी मतलब एक लिस्ट बना के रखिए आप ईयर वाइज। क्रोनोलॉजी में बहुत पूछता है कि 2014 में दुनिया भर की योजनाएं शुरू की, ठीक है, आए फिर 2015 में भी, 16 में भी, मुझे लगता है कि कोई ऐसा ईयर नहीं गया जिसमें योजनाएं ना प्रारंभ की गई हों। गिनती करेंगे तो बहुत सारी योजनाएँ हैं और उनकी एक लिस्ट बना लीजिए बढ़िया से, ठीक है। तो वो क्या है आपको हमेशा काम आएंगी, किसी कोई कोई सा भी एग्ज़ाम देने जाइए आप, वन डे एग्ज़ाम्स हो या किसी स्टेट का एग्ज़ाम हो, वो लिस्ट बना के रखा करिए आप लोग, ठीक है। नहीं बनाए हैं तो बना लीजिए। तो ये सुगम्य भारत ये 2015 की ये है और ये दिव्यांगों के लिए है, तो इसका जो ये किसके लिए है वो भी याद रखिएगा। ये 2021 के RO_ARO में भी पूछी गई थी ये, ठीक है, RO_ARO में भी पूछी गई है ये, ये पूछा गया है ये प्रश्न, ये योजना उसमें भी किससे संबंधित है देख लीजिएगा आप, ठीक है। 20 नवंबर 2022 तक सबसे अधिक बार राष्ट्रपति शासन कहाँ पर लागू हुआ है? तो ये स्टेट मणिपुर है, ठीक है। तो ये मणिपुर में सबसे सर्वाधिक बार लगाया गया है इसमें राष्ट्रपति शासन, तो ये एक फैक्ट याद रखिएगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको जो इसके 30 प्रश्न जीएस के थे आयुर्वेदाचार वाले उसके बता दिए। अभी अगला जो इसका पार्ट आएगा वो उसमें मैं पीसीएस जे वाला लेकर आऊँगा, ठीक है, पूरा जितना भी है उसमें जीएस वाला पार्ट वो सारा मैं लेकर आऊँगा। तो I hope कि ये आपको वीडियो सही लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी, तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
पापा फ़ोन दे दो।